New Panvel housing society में बाज़ाब्ता तौर पर एक मुस्लिम फैमिली को हरासा करने के मामले में पुलिस ने एक्शन लिया है। बता दें आपको कि जिस तरीके से PFI के नाम पर पनवेल में दहशत पैदा करने की कोशिश की गई थी और इसका इल्ज़ाम जो है मुस्लिम फैमिली पर लगाने की कोशिश करने के मामले में पुलिस ने एक 68 ईयर शख्स को गिरफ़्तार किया है। 68 साल शख्स ने जो है न सिर्फ यह कि बिल्डिंग में PFI Zindabad और 786 के साथ में एक रस्सी बम रखा था और तीसरे फ्लोर पर डोर बेल के पास PFI Zindabad के जो है न सिर्फ ये कि पोस्टर चस्पा किए थे बल्कि यहाँ दहशत पैदा करने की कोशिश की थी। ये शख्स सोसाइटी का सेक्रेटरी था और सरकारी मुलाजिम भी था। बता दें आपको कि जिस तरीके से PFI के मामले में मुसलमानों को न सिर्फ ये कि टारगेट करने की कोशिश की गई थी बल्कि अब PFI के नाम पर जो है सोसाइटी में जिस तरह से एक मुस्लिम कुंबे को हरासा करने की कोशिश की गई थी, इस मामले में पुलिस ने 152 ए के तहत मामला दर्ज किया, बाज़ाब्ता तौर पर सेक्रेटरी को ज़ेर हिरासत लिया। बता दें आपको कि जिस तरीके से ये खबर को फैलाया गया था कि PFI जो है पनवेल में एक्टिव है, इससे कबल एनआईए एटीएस ने जो है पनवेल में भी कार्रवाई की थी और PFI के कई मेंबरान को न सिर्फ ये कि गिरफ्तार किया गया था बल्कि अदालत के हुक्म पर उन्हें तंबी देकर छोड़ा भी गया था। PFI के मामले में न सिर्फ ये कि जब इस तरह का मामला आता है तो इंटेलिजेंस एजेंसियां, एटीएस और दूसरी एजेंसियां भी जो है वो हरकत में आ जाती है। इसी तरह से New Panvel हाउसिंग सोसाइटी की जो नील नील सोसाइटी है, नील नील नामी सोसाइटी जो थी, उसमें जो है इस तरह की हरकत सोसाइटी के सेक्रेटरी ने की थी। उसका मकसद ये था कि मुस्लिम फैमिली को वहाँ से किसी तरह से हटाना था, क्योंकि वहाँ सिर्फ एक ही मुस्लिम कुंबा रहता था, इसीलिए वो तरह तरह के हथकंडे इस्तेमाल कर रहे थे। बता दें आपको कि ये मामला उस वक्त सामने आया जब सीसीटीवी फुटेज की जो है जांच की गई, ये पता लगाया गया कि किस तरीके से इस चीज़ को जो है यहाँ चस्पा किया गया था। तो मालूम हुआ कि सोसाइटी के सेक्रेटरी ने बाज़ाब्ता तौर पर डोर बेल यानी दरवाजे की बेल के करीब PFI Zindabad का जो है स्टिकर चस्पा कर रखा था और इसी के साथ यहाँ पर जो है रस्सी बम के साथ PFI Zindabad का जो है एक पोस्टर रखा हुआ था। इसके बाद जो है पनवेल में दहशत पैदा हो गई, पुलिस जो है वो हरकत में आ गई। बताया जाता है कि जिस तरीके से माहौल को ख़राब करने की कोशिश की गई, इसी मामले में जो है पुलिस ने एक्शन लिया और बाज़ाब्ता तौर पर इस मामले में 150 152 ए और इसके साथ ही जो है दूसरी दफ़ा भी लगाई गई है 41 A oblique one Indian penal code के तहत ये कार्रवाई की गई है। बता दें आपको कि माहौल ख़राब करने के लिए जो है ये तमाम मामला किया गया था ताकि ये पैगाम जाए कि PFI जो है New Panvel में अब भी एक्टिव है। PFI पर जो है पाबंदी आयद कर रखी गई है। और बता दें ये मामला जो है 24 जून को जो है रोशनी में आया था और उसके बाद जो है इस मामले में जो है पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी और तफ्तीश शुरू करने के बाद जो है मालूम हुआ कि ये जो हरकत है सोसाइटी के सेक्रेटरी ने ही की थी। इस मामले में पुलिस को साजिश रचने का मामला भी दर्ज करना चाहिए और मुजरिमाना मामले में मुलविस होने का भी मामला दर्ज करना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से हालात को ख़राब करने की कोशिश की गई है ये इंतहाई संजीदा मामला है। और PFI के मामले में जो है इस तरह की हरकत जो है नज़्म नस्क को ख़राब करने की कोशिश भी है। जो सोसाइटी है उसका नाम है neel angan housing society. इसमें जो है ये वारदात हुई थी और इस तरह से जो है पुलिस ने जो है ये सेक्रेटरी को जो है ज़ेर हिरासत लिया, उससे पूछताछ चल रही है और पूछताछ के दौरान ये भी अंदाज़ा है कि किसके इशारे पर उसने किया और इसके पीछे क्या मकसद था, उसकी जहनीत क्या थी और PFI को ही उसने क्यों टारगेट किया और PFI के मुतालिक ही उसने क्यों ये पैगाम लिखा और इसके पीछे क्या मकसद थे, कितने लोग मुलविस थे, क्या सोसाइटी के दूसरे लोग भी इसमें मुलविस थे, इस मामले की भी जांच होना ज़रूरी है। Jahan ka Insaaf की खास रिपोर्ट।